प्यार करने बाले लोग फरवरी महीने का बेसबरी से इंतजार करते हैं प्रेमी जोडों के लिए यह महीना सबसे खास होता है क्योंकि इस महीने में ही वैलेंटाइन डे आता है वैसे तो वैलेंटाइन डे एक हफ़ते पहले ही अपने पार्टनर को फूल, चॉकलेट, टेड़ी बेर और गिफ्ट्स देने का सिलसिला शुरू हो जाता है और साथ फरवरी से लेकर 14 फरवरी तक पूरे खफ़ते वैलेंटाइन वीक सेलिबरेट किया जाता है फिलाल आपको पता है कि फरवरी का ही महीना चल रहा है और प्रेमी युगलों में इसे लेकर खुशी की लहर है इस महीने प्रेमी जन अपने पार्टनर को खुश करने के लिए हर संभव प्रियास कर रहे है कहते हैं अगर वैलेंटाइन डे के दिन कोई लड़का किसी लड़की को प्रपूज करे तो उस लड़की के हां करने की संभवना काफी ज्यादा रहती है लेकिन क्या आपको पता है कि दुनिया भर में मनाए जाने वाले वैलेंटाइन डे की शुरुआत कैसे हुई थी और इस खास दिन को क्यों सेलिबरेट किया जाता है तो आईए आपको बताते हैं इसके पीछे की कहानी के बारे में एक प्राचीन कहानी के नुसार बारवी शताबदी के आसपास रूम में कलाडियस नाम का एक शासक हुआ करता था और उनके कानून काफी सक्त थे वै अपने किसी भी सैनिक को शादी नहीं करने देता था और अगर कोई सैनिक उनके कानून को तोड़ता था तो उसे बड़ी बहंग कर सजा देता था उनका मानना था कि शादी करने के बाद सैनिक अपने घर परिवार में व्यस्त हो जाता है और दुश्मन से उसका ध्यान हट जाता है उनके इस कानून का संत वैलेंटाइन डे ने वरोध किया था संत वैलेंटाइन रोम में एक पादरी थे और प्यार में विश्वास रखते थे उनके लिए प्रेम ही सब कुछ था जिसका जिक्र आरिया ओफ जैकोबस जी विराज जिन नाम की पोस्तक में भी मिलता है संत वैलेंटाइन डे ने राजा कलाइडियस का वरोध करते हुए अधिकारियों और सैनिकों का प्रेम विभा करवा दिया इतना ही नहीं संत वैलेंटाइन ने रोम के बाहुत सारे लोगों को प्यार का महतु बताया और प्रेम विभा के लिए प्रिरित किया जब राजा क्लाइडियस को इस बात का पता चला तो वह आग बबुला हो गए और 14 फरवरी को उन्होंने संत वेलेंटाइन को सूली पर चड़फा दिया उसी दिन से हर साल 14 फरवरी को वेलेंटाइन डे के तोर पर मनाया जाने लगा है और आज तक लोग इस परंपरा को कायम रखे हुए हैं फरवरी में लगातार साथ दिनों तक वेलेंटाइन वीक सेलिबरेट किया जाता है जब भी किसी को अपने दिल की बात कहनी होती है वह इसी वीक का इंतिजार करता है इस सबताहा कि सातों दिनों को अलग-अलग दिन के रूप में मनाया जाता है जैसे साथ फरवरी को रोज डे आठ फरवरी को प्रपोस डे नो फरवरी को चॉकलेट डे दस फरवरी को टेडी डे ग्यारे फरवरी को प्रॉमिस डे बारे फरवरी को हग डे और तेरे फरवरी को किस डे तो वहीं सबसे आखिर में 14 फरवरी को वेलेंटाइन भी मनाया जाता है वेलेंटाइन को पूरी दुनिया में मनाया जाता है लेकिन भारत में कुछ सालों पहले ही शुरू हुआ है भारत में लोग बहुत से इसका विरोध करते हैं और इसे भारते संस्कृती के खिल आफ मानते हैं नेक्स्ट नाइन स्प्रीच्वल की रपोर्ट